हेलो एवरीवन, नमस्कार। जैसा कि मैंने सुबह ही आपसे बात की थी, जो आपकी वैकेंसी है BEO यानी ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर के बारे में, इसमें मैंने सुबह एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने प्रेडिक्ट किया था कि आखिर क्या-क्या हो सकता है इसका syllabus और क्या हो सकती है इसकी EDUCATIONAL QUALIFICATION। तो लगभग वो चीज़ें सेम गई हैं जो जो मैंने डिस्कस किया था। हाँ, यहाँ पर अब एक बात आ गई है कि आयोग ने जो है पीजी हटा के अब सिर्फ स्नातक कर दिया है। इसमें कुछ डिटेल मैं आपको लेकर चल रहा हूँ। सबसे पहले ये जो आपकी पद है यानी उत्तर_प्रदेश_लोक_सेवा_आयोग के द्वारा खण्ड_शिक्षा_अधिकारी का, जिसको बता मैंने बताया इंग्लिश में BEO बोलते हैं, यानी ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर होता है। तो इसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मैंने सुबह ही दी थी। अब कुछ चीज़ें जो आयोग की नोटिफिकेशन में आ गई हैं, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, जिन पर सवाल हैं, उनको लेकर मैं आपसे बात करने आया हूँ। तो सबसे पहले चीज़ें, ये चीज़ आपको कन्फ्यूजन मतलब दूर कर लेनी है कि जैसे अभी EDUCATIONAL QUALIFICATION को लेकर बहुत सारी चीज़ें बार-बार आ रही हैं लोगों के दिमाग में कि आखिर क्या होना चाहिए, तो उन तमाम पहलुओं पर मैं आपसे बात करने वाला हूं। तो चलिए एक एक कर। सबसे पहले तो आवेदन आज से ही शुरू है। दूसरी चीज़, अंतिम तिथि 13 तारीख है, ठीक है। बाकी अन्य चीज़ें जो हैं वो डिटेल आप जानते ही हैं, शुल्क वगैरह बहुत कुछ है, मतलब कॉमन सा है, ठीक है। अप्लाई करने वाला कुछ महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चीज़ें मैं बता रहा हूँ कि जैसे आवेदन शुल्क के बारे में अगर बात किया जाए, ठीक है, तो जो आपके अनरिजर्व कैटेगरी से आते हैं, ठीक है, उनके लिए आर्थिक रूप से जो आपके पिछड़े हैं उनके लिए 100 रुपये है, ऑनलाइन प्रक्रिया का जो भी लगता हो, ठीक है, 125 रुपये ऐसे लगेगा। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों पर मैं आपके साथ आ रहा हूँ कि क्या-क्या होना चाहिए इसके बारे में। हालांकि मैंने सुबह जितनी चीज़ें बताई थी लगभग वैसा ही है। रिक्तियों की संख्या जो पोस्ट है, कितनी ज़्यादा वैकेंसी है, पोस्ट आपकी 309 है, ठीक है। ग्रेड पे मैंने बताया था 4800 है, तो वहीं 4800 ही ग्रेड पे इसका है। आरक्षण जो आपका ये अभी ईडब्ल्यूएस वाला चल रहा है, तो ईडब्ल्यूएस वाला है आरक्षण इसमें, ठीक है। कहीं ना कहीं आर्थिक रूप से जो कमज़ोर वर्ग हैं, अब ये 10% चलेगा या क्या चलेगा ये आयोग पर डिपेंड है। हालांकि 10% जो है आरक्षण होना चाहिए। बाकी अन्य चीज़ें जो है उत्तर प्रदेश के लिए जो अनुसूचित जातियां हैं और ये सब हैं, इनके लिए तो उसी हिसाब से आरक्षण चल ही रहा है जैसा कि आज तक आयोग ने किया है। आगे हम बढ़ते हैं कुछ और डिटेल के साथ, जैसे जो आयु सीमा में छूट है उनके लिए तो प्रमाण पत्र वगैरह देना ही पड़ेगा, हर एक चीज़ें हैं। दूसरी चीज़, जैसे जो लोग कमीशन में हैं, ठीक है, कमीशन में हैं उनको जो है विशेष तौर पर छूट दी गई है, ठीक है। आपातकाल कमीशन जिन्होंने जैसे सैन्य सेवा में कोई है, थल सेना या नौसेना या वायु सेना, तो उनके लिए भी इसमें विशेष किया गया है। अब मैं सबसे इंपॉर्टेंट बात करने वाला हूं शैक्षिक अर्हता पर, क्योंकि बहुत सारे सवाल इस पर बार-बार उठ रहे हैं कि आखिर एजुकेशन QUALIFICATION होनी क्या चाहिए। आयोग ने चूंकि ऐसा लिख रखा है कि इसमें बहुत सारे लोगों को दिक्कत आए, आ जाएगी बार-बार, तो EDUCATIONAL QUALIFICATION क्या-क्या होनी चाहिए। देखो आयोग जो लिखा है यूपी ट्रिपल एस सी, जो है यूपीपीएससी आयोग ने लिखा है, भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से शिक्षा शास्त्र में स्नातक उपाधि, ठीक है, शिक्षा शास्त्र में स्नातक, वैसे इंग्लिश देखा जाए तो बैचलर ऑफ आपका एजुकेशन होता है, ठीक है, बैचलर ऑफ एजुकेशन, इसको शिक्षा शास्त्र में स्नातक बोलते हैं, या जिसको आप शॉर्ट फॉर्म में बीएड के तौर पर जानते हैं, ये लिखा है। उसके साथ ही साथ आयोग ने दूसरा पॉइंट किया, अ, comment किया है, या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता। देखो पांच अर्हताएं मेरे अनुसार इसमें हो सकती हैं, पांच अर्हताएं मेरे अनुसार इसमें हो सकती हैं। तो जो जो लोग इस अर्हता को पा रहे हैं वो वो लोग, मतलब इसमें पूरी तरीके से अच्छे से आप सुन लीजिए, वो वो लोग उसको जो है अप्लाई बिल्कुल करिए। और कौन-कौन सी अर्हताएं हैं वो देख लीजिए। जैसे सबसे पहले इसमें जो लिखा है, ठीक है, उस हिसाब से मैं बताऊं, पहली QUALIFICATION उन व्यक्तियों की होगी जो लोग ग्रेजुएट हैं, ठीक है, बीएड और बीटीसी के साथ जो, अ, बीएड के साथ जो खासकर ग्रेजुएट हैं वो तो डाल ही डाल सकते हैं किसी भी सब्जेक्ट से। दूसरी चीज, जैसे अगर कोई व्यक्ति एजुकेशन में, अ, एजुकेशन उसका रहा है, क्या है, किसी भी बीए या बीएससी में, उस, अ, बीए में अगर उसने एजुकेशन ले रखा है और उसके साथ वो मान लीजिए बीए, अ, बीएड या बीटीसी नहीं है और उसके सामने ये सवाल आ रहा है कि सर मैं क्या इसके लिए एलिजिबल हूँ, तो ऐसा व्यक्ति जो, जो है एजुकेशन से पढ़ा है, यानी जिसने शिक्षा शास्त्र ग्रेजुएशन में ले रखा है, वो व्यक्ति भी इसके समकक्ष जो है, जो है अप्लाई करने के योग्य है। वह व्यक्ति जिसने एजुकेशन ले रखा है, शिक्षा शास्त्र पढ़ रखा है ग्रेजुएशन में, वह भी इसके एकदम योग्य है। तो वो लोग कहीं से भी हरास ना हो, ठीक है, कि हमने बीएड नहीं किया है तो हम डाल सकते हैं या नहीं, वो लोग बिल्कुल एलिजिबल हैं। जो लोग एजुकेशन की कर रखे हैं, मतलब एजुकेशन जिन्होंने ले रखा है स्नातक में, वो बिल्कुल है। दूसरी चीज़ और कौन होगा, किसी भी उसमें मान लो एजुकेशन नहीं है उसका, उसने किसी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन किया है, ठीक है, बीए है, बीएससी है, बीएड है, कुछ भी है, ग्रेजुएट अगर उसके पास डिग्री है और साथ में बीएड है तो वो अप्लाई कर सकता है। यह दूसरी कंडीशन। तीसरी कंडीशन, कोई भी ग्रेजुएट बंदा जो डीएलएड कर रखा है, मान लीजिए डीएलएड है उसके पास, ठीक है, वो भी बीटीसी और डीएलएड में से कोई भी होगा तो वो जहां तक इसके लिए अप्लाई करने के आपका आहार ही होगा, क्योंकि बेसिक प्रशिक्षण विद्यालय जो के अंतर्गत ही आपका क्या आता है, बीटीसी भी आता है, दोनों चीजें इसमें हैं। तो इसने चूंकि ऐसा लिख रखा है तो वो भी अप्लाई कर सकता है, अगर आपके पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बाद में जो कुछ फैसला आएगा वो शासन के द्वारा बात की बात है, ठीक है, हो सकता है समकक्ष में वो डाल दे, इसलिए जो लोग हैं अप्लाई जरूर फॉर्म कर दीजिएगा। चौथी अगर मैं आपसे बात करूं, कोई भी व्यक्ति जो ग्रेजुएट है, ठीक है, और उसके पास एलटी डिप्लोमा का सर्टिफिकेट है, एलटी डिप्लोमा का सर्टिफिकेट है, उसको जरूर अप्लाई करना है, वो भी इसके लिए एलिजिबल है, ठीक है। तो ये चीज हो गई। और पांचवी, अ, क्राइटेरिया क्या है, पांचवा आखिर EDUCATIONAL QUALIFICATION क्या है उसके बारे में अगर बात करूं तो कोई भी व्यक्ति जो ग्रेजुएट है, कोई भी ऐसा एस्पिरेंट है जो ग्रेजुएट है, साथ ही साथ डिपार्टमेंटल अगर उसके पास सर्टिफिकेट है, ठीक है, बेसिक एजुकेशन फील्ड का अगर उसके पास डिपार्टमेंटल सर्टिफिकेट है तो वो भी इसके लिए एलिजिबल है। तो पाँच चीजें मैंने आपको बताई एलिजिबल जो है ELIGIBILITY criteria में, तो पाँचों के बारे में आप फिर से एक बार सही से ना कंफर्म हुए हों तो वहाँ पर मैं फिर से एक बार आपको बता रहा हूँ, वो व्यक्ति जिसने एजुकेशन सब्जेक्ट ले रखा है, ठीक है, पहली क्राइटेरिया वो है कि वो व्यक्ति जिसने एजुकेशन सर्टिफिकेट ले रखा है, वो एजुकेशन एक सब्जेक्ट ले रखा है और उसने बीएड किया, मान लो एजुकेशन ले रखा है, ठीक है, और बीएड या बीटीसी उसके पास नहीं है, तब भी वो एजुकेशन जो सब्जेक्ट होती है ये बीएड के बराबर होती है। तो इसलिए इस जो लोग एजुकेशन ले रखे हैं उनको जरूर अप्लाई करना है। दूसरी बात, दूसरी क्राइटेरिया के बारे में बात करूं, कोई भी बंदा जो ग्रेजुएट है सामान्य किसी भी विषय से, एजुकेशन नहीं है और उसके पास बीएड की डिग्री है तो वो अप्लाई कर सकता। तीसरी बात, कौन बंदा, कोई भी बंदा जो ग्रेजुएट है और बी आप मान लो वो बीटीसी ही है या डीएलएड है तो वो भी अप्लाई जरूर करिएगा आप लोग, ठीक है। ऐसा बंदा जिसके पास डीएलएड है, ग्रेजुएट है या बीटीसी है ग्रेजुएशन के साथ, तो वो जरूर अप्लाई, फॉर्म जरूर आप फिल कर दीजिएगा। चौथा पॉइंट के रूप में मैंने बताया कि कोई भी व्यक्ति जो आपका ग्रेजुएट है, ग्रेजुएट होने के साथ साथ उसको जो है एलटी डिप्लोमा अगर उसके पास है तो वो व्यक्ति एलिजिबल है, वो भी जरूर इस फॉर्म को फिल करे। अगली पांचवी बात मैंने बताई, पांचवी पॉइंट के रूप में मैंने जिक्र किया है कि पांचवा पॉइंट है कि कोई भी व्यक्ति जिसके पास डिपार्टमेंटल सर्टिफिकेट है, ठीक है, डिपार्टमेंटल किसी के पास अगर सर्टिफिकेट है किसमें, बेसिक एजुकेशन फील्ड में, ठीक है, बेसिक एजुकेशन फील्ड में अगर किसी के पास डिपार्टमेंटल कहीं पर भी सर्टिफिकेट उसके पास मौजूद है तो वो जरूर डाल सकता है, वो इसके लिए एलिजिबल है। समझ गए ना, पांच क्राइटेरिया पांचों मैंने बता दी। अगली चीज क्या है कि देवनागरी लिपि में लिखित हिंदी का कार्यकारी ज्ञान सिर्फ चाहिए, यानी हिंदी आप लिखना जानो पढ़ना जानो तो उतना तो आता ही है, ठीक है, परंतु अन्य बातों के समान होती है। मान लो कि कोई ऐसा बंदा निकल गया जिसके पास बीएड है और एलटी वाला भी ऐसा बंदा एक मिल गया एलटी डिप्लोमा वाला बंदा, अब दोनों के मार्क्स सेम आ गए, तो फिर आयोग किसको चुनेगा, उस व्यक्ति को चुनेगा जिसके पास राजकीय बेसिक प्रशिक्षण विद्यालय से बेसिक शिक्षा में एलटी का डिप्लोमा हो, ठीक है। मान लो इसमें मान लो दो बीएड के अभ्यर्थी हैं, उन्होंने एग्जाम दिया और दोनों के मार्क्स बराबर आ गए, तब वो प्रेफरेंस देगा। प्रेफरेंस क्या देखेगा कि राजकीय बेसिक प्रशिक्षण विद्यालय से अगर बेसिक शिक्षा में एलटी डिप्लोमा है तो जिसके पास डिप्लोमा होगा वो उसको प्रेफरेंस दे देगा, यानी जॉब उसको मिल जाएगी। या जिनके पास भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय या बोर्ड या किसी अन्य राज्य सरकार से शिक्षा विभाग में बेसिक शिक्षा में प्रशिक्षण यानी मान लो उसके पास बीटीसी भी है तो प्रमाण पत्र अगर है, ठीक है, या डिप्लोमा है, तो उसको जो है जो है अधिमानी अर्हता के तौर पर सबसे पहले प्रेफरेंस दी जाए, दी जाएगी। अब मान लो ये सब भी हो गया दोनों के पास, तब आयोग क्या करेगा, तब अधिमानी अर्हता ये देगा कि मान लो ये सब कुछ मैच कर गया सभी का, ठीक है, तो उसके बाद आयोग ये देखेगा कि इन दोनों अभ्यर्थियों में से ऐसा कौन सा है जिसने प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की सेवा की हो या एनसीसी का बी सर्टिफिकेट प्राप्त किया हो, तो ऐसे व्यक्ति को अर्हता दी जाएगी। तो समझ गए ना कि सारी चीजें कंफर्म कर दी है मैंने कि ये ये चीजें होनी चाहिए। आगे हम बढ़ते हैं कुछ अन्य चीजों पर, जैसे आयु सीमा 40 साल होना चाहिए, UPPCS का यही जो है एक तरीके से हाल है, 40 साल उम्र सीमा होनी चाहिए। हाँ, दूसरी बात कि ऐसे लोग एक तरीके से जो उत्तर प्रदेश अनुसूचित जनजाति या उत्तर प्रदेश के अनुसूचित जाति से बिलोंग कर रहे या अन्य पिछड़े वर्ग के अभ्यर्थी हैं या वर्गीकृत खेलों के कुशल खिलाड़ी हैं, ठीक है, इन सबको 5 वर्ष की छूट दिया है, ठीक है। भूतपूर्व सैनिक के लिए भी इसमें छूट है। आगे अगर मैं बताऊं इसमें कि जैसे एक बार प्री आप प्री जो होगी या ऑब्जेक्टिव टाइप की है, प्रीलिम्स को क्वालिफाई करना है, सिर्फ एक प्रीलिम्स जो होगी आपकी, जो प्री परीक्षा होगी, प्रारंभिक परीक्षा, इसको क्वालिफाई करना है। क्वालिफाई करने के साथ ही साथ क्या होगा कि तब आप मेंस के लिए सेलेक्ट किए जाएंगे, ठीक है। तो कुछ चीज़ें और बहुत ज़रूरी हैं वो मैं बता दूं, ठीक है, क्या-क्या ज़रूरी है। जैसे इसमें जो स्टेज है, कितने स्टेज का एग्जाम होगा उसके आधार पर मैं आपको बता रहा हूं। दूसरी चीज आप ये दिमाग में रख लो कि जो प्री होगा, ठीक है, प्री जब आप पास करेंगे, ठीक है, तो प्री पास करने के बाद मेंस के लिए केवल तेरह गुना व्यक्ति ही बुलाए जाएंगे, तेरह गुना अभ्यर्थी ही सफल घोषित किए जाएंगे। और इसमें संशय नहीं होना चाहिए, आयोग ने इस बार ऐसा कर दिया है कि अब तेरह गुना ही व्यक्ति जाएंगे। निगेटिव मार्किंग अगर की बात की जाए तो सबसे पहले प्रीलिम्स की जो परीक्षा होनी है आपकी, प्री की परीक्षा जो होनी है, ठीक है, इसमें जो है चार जो विकल्प होंगे, अगर आपने गलत चुना है तो उसके लिए 0.33 आयोग अभी तक यही करता था, तो वही चीज होगी। टोटल 120 प्रश्न आपके प्रीलिम्स में आएंगे, 120 क्वेश्चन होंगे, जिसमें आपका इतिहास, भूगोल, इन सभी से संबंधित करंट, उत्तर प्रदेश, सामान्य जानकारी, ठीक है, और उसी में कुछ रीजनिंग और मैथ्स के एकदम आरओ वाला, जो इससे पहले समीक्षा अधिकारी का पेपर होता था जीएस वाला, वैसा ही कहीं जीएस आपको मिलने जा रहा है, ठीक है। ये प्री, प्री का पूरा एक तरीके से syllabus है। प्री जब आप क्वालिफाई करेंगे, क्वालिफाई में भी देख लो, ठीक है, क्या है, मतलब आप ऊपर से मेरिट लिया जाएगा आपकी, जिसके जैसे मार्क्स है ऊपर से मेरिट बनाई जाएगी। साथ ही साथ अगर जो अनुसूचित जाति का है या अनुसूचित जनजाति का अभ्यर्थी है उसको 35% लाना है, तब उसको कंसीडर किया जाएगा किसमें, मेरिट के लिए, ठीक है, कि उसको लेना है कि नहीं। 35% से नीचे ला रहा अंक तो उसको कंसीडर नहीं किया जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखने रखिएगा। और जितने अन्य श्रेणी के अभ्यर्थी हैं उनके लिए मिनिमम इफिशियंसी स्टैंडर्ड, न्यूनतम दक्षता मानक जो है 40%, 300 में से 40 120 नंबर लाना ही लाना है भैया, समझ गए ना।
तो आगे बढ़ते हैं अगले उस पर, ठीक है। इसके syllabus को थोड़ा सा देख लेते हैं कि प्री और मेंस का syllabus क्या है। नोटिफिकेशन डिटेल के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। और ये सब तो फॉर्म वगैरह वो होते हैं जो आपको जो है वहाँ पर लगाते हैं लाभ लेने के लिए, तो आपको कुछ फॉर्म आयोग के द्वारा मतलब जो इसमें ज़रूरी हैं उनके लिए आपको उस प्रारूप में देना होता है सरकार के लिए। प्रारंभिक परीक्षा है तो जो परीक्षा योजना है प्री है। प्री सबसे पहले ये जान जाओ, प्रश्न 120 होंगे, अंक 300 होंगे, और निगेटिव जो मार्किंग है ये 0.33 की है एक नंबर के लिए, ठीक है। तो आपका लगभग वही 1.33 ऐसे रहेगा। जो चीज़ें तीन क्वेश्चन पर एक गलत कर रहा है। क्या क्या इसमें आएगा, दो घंटे का पेपर है, ठीक है। पेपर आपका दो घंटे का है और केवल एक पेपर होना है प्रीलिम्स में, और वो भी एक तरीके से क्वालिफाइंग है, इसके मार्क्स कहीं भी मेंस में जुड़ने नहीं जा रहे। दूसरी चीज, दो घंटे के पेपर में सामान्य विज्ञान, भारत का इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, और उसके साथ ही साथ भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के साथ ही साथ भारतीय राजतंत्र, अर्थव्यवस्था एवं कृषि, ये सब कुछ आपका कहीं ना कहीं जो है आने वाला है। आगे हम बात करें, इसमें उत्तर प्रदेश से संबंधित भी आपसे होगा, और प्री में जैसे आरओ के syllabus में आपको ध्यान होगा, ठीक है। प्रारंभिक गणित जो गणित होती है हाई स्कूल स्तर तक अंक गणित, बीज गणित एवं रेखा गणित पूछी जाती है, तो ये रहेगा, ठीक है। ये प्रीलिम्स है, प्रीलिम्स सिर्फ क्वालिफाइंग है, मैंने बताया। मेंस के बारे में अगर थोड़ा सा मैं डिटेल आपसे बात करूं तो मेंस की परीक्षा इसने हालांकि यहाँ लिख दिया है लिखित परीक्षा एवं परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम। देखो इसमें दो पेपर होगा मेंस में, ठीक है। एक पहला जो होगा ये सामान्य अध्ययन का होगा, जीएस जिसको आप कहते हैं जनरल स्टडीज, और दूसरा जो होगा वो सामान्य हिंदी एवं निबंध का होगा। दोनों तीन तीन घंटे के हैं, यानी आरओ जो समीक्षा अधिकारी का पेपर होता था वैसा ही पेपर आपको मिल गया है कहीं ना कहीं। तो जो लोग पुराने हैं उनके लिए तो बहुत मौ-, अच्छा मौका है, UPPCS उनके लिए फिर से वही चीज़ ला दिया है, ठीक है, जो पुराने प्रारूप पर होती थी। अगली चीज़ इसमें देखें, जैसे प्रश्न पत्र इसमें जो सामान्य अध्ययन, अध्ययन का है, ठीक है, उसमें कुल प्रश्न 40 आने हैं, सभी प्रश्न अनिवार्य होंगे और सभी विभाजित खंड के होते हैं, उनको करना होता है। इस हिसाब से पूरा का पूरा लिमिट दिया हुआ है। और साथ ही साथ सामान्य हिंदी और निबंध के अंतर्गत जो है सबसे पहले जो सामान्य हिंदी आएगी ये 100 अंकों की आएगी, और द्वितीय खंड जो हिंदी निबंध आपको लिखना होगा ये भी 100 अंक का होगा। तो 200 ये है और 200 ये है, 400 नंबर का एक तरीके से ये पेपर आपका होना है। तो समझ गए। दूसरी चीज अगर मैं बात करूं जो सामान्य अध्ययन का है, 3 आपका घंटे का पेपर है, इसमें भारत के इतिहास से वही चीजें हैं लगभग जो है जो कुछ उसमें दिया था, ठीक है, उन सभी मामलों पर आपसे जीएस में सवाल होंगे।
मेंस के पाठ्यक्रम में। दूसरी चीज, सामान्य हिंदी का जो आ रहा है, ठीक है, तो वो अपठित एक गद्यांश होगा, उसका संक्षेपण बहुत जरूरी है, संबंधित प्रश्न होंगे, रेखांकित अंकों की व्याख्या और उपयुक्त शीर्षक। उसके बाद पत्र लेखन आपसे पूछेगा आरओ का, एक तरीके से अंग्रेजी से हिंदी अनुवाद, यानी सब कुछ आरओ वाला ही आपका मेंस का जो इसका syllabus है सामान्य हिंदी का वो दे दिया है। दूसरा जो निबंध वाला आपका है, एक तरीके से निबंध वाले में देखें तो दो उपखंड हैं, उसमें से एक एक से निबंध आपको दो निबंध लिखने होते हैं टोटल, और 700 शब्द लेकर चुनना होता है, ठीक है। सबसे पहले ही उसने निबंध के लिए क्षेत्र दे दिया है, साहित्य संस्कृत से पहला पॉइंट है, मतलब पार्ट ए जो होगा इसमें से एक चूज कर चूज करना होता है तीन में से, पार्ट बी में से तीन में से एक चूज करना हो, दोनों पर एक एक कोई भी आप लिख सकते हैं, वो आप पर डिपेंड है कि आप कौन सा सेक्शन चूज कर रहे हैं। तो ये प्री और मेंस का हो गया, सब कुछ मैंने डिस्कस कर लिया। तो आप syllabus समझ गए, एजुकेशन qualification समझ गए, ठीक है, अन्य आरक्षण वगैरह के बारे में बारे में मैंने आपसे बात कर ली, तो लगभग सारी चीज़ें हो गई हैं दोस्तों। तो चैनल पर जो लोग नए हैं, जो लोग पुराने हैं, उन सभी का मैं फिर से स्वागत कर रहा हूं। और चैनल में ऐसे ही अन्य आपकी जानकारियों के लिए चैनल जरूर subscribe करें। फिर इसके बाद मैं अगली कोई नोटिफिकेशन या अगले सेक्शन के बारे में आपसे मिलूंगा। हाँ दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी को लेकर जो मैं सीरीज चला रहा हूँ 800 प्रश्नों की, उस सीरीज को जरूर देखना। और थोड़ी सी एक और इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि इसकी जो आपकी प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज होगी, ठीक है, प्री की टेस्ट सीरीज, ये Pariksha Plus टीम लेकर आपके लिए आएगी। कुछ और इंपॉर्टेंट मटेरियल वगैरह ये सब टीम उपलब्ध कराएगी। आपको हमारा फेसबुक जो है ग्रुप वो ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन में जाइए, फेसबुक ग्रुप से ज्वाइन होइए, टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़िए। सब कुछ प्री की पूरी टेस्ट सीरीज और इसके लिए बाकायदा सब कुछ हम लॉन्च करेंगे, ठीक है। टीम Pariksha Plus आपके साथ है और साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए और यूट्यूब ये जरूर subscribe कर लीजिए। और मैं इस समय UP triple S C junior assistant को लेकर के 800 प्रश्न हिंदी के जो यूपी ट्रिपल एस सी 2019 के बेस्ड पर लेटेस्ट हैं, इनकी एक श्रृंखला चला रहा हूं। उन 800 प्रश्नों को अगर आप देख लेते हैं तो 24 दिसंबर आपके हाथ में है, कोई रोक नहीं सकता है। बाकी अन्य भी उस पर सेक्शनल जो है 50-50 क्वेश्चन के भी वीडियो आने वाले हैं, तो चैनल को जरूर subscribe कर लेना है। बाकी टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, ठीक है। टीम Pariksha Plus आप सभी का स्वागत करती है, चैनल जरूर subscribe करें। तब तक आगे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।